Hello friends, welcome to PG classes making way through shortcuts. तो दोस्तों चार लेक्चर हम लोग कवर कर चुके हैं History of J&K पे। जो लास्ट लेक्चर हमने पढ़ा था वो पढ़ा था रिंचिन के बारे में, कोटा रानी के बा-, बारे में, देवा डायनेस्टी के बारे में, दलूचा के बारे में। उसके बाद हमने स्टार्ट किया था अपना मुस्लिम रूल जो शाहमीर डायनेस्टी से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो आज हम देखेंगे फिफ्थ लेक्चर जिसमें हम ZAIN-UL-ABIDEEN हमारा बचा था, तो ठीक है वो हम लोग कवर करेंगे और उसके बाद देखेंगे जो भी डायनेस्टी आती है वो चीज़ देखेंगे। तो अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आ रहा है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा लग रहा है। अगर, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। कहाँ छोड़ा था हमने? ZAIN-UL-ABIDEEN पे छोड़ा था। अब ZAIN-UL-ABIDEEN मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर हैं, ठीक है। और जब भी कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है तो उसका पीरियड भी याद करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे हमारा ललितादित्य मुक्तापीड़ा था इंपॉर्टेंट, तो उनका पीरियड याद करना, अम, इंपॉर्टेंट था। दूसरा हमारा ZAIN-UL-ABIDEEN है, इनका भी पीरियड जो है वो इंपॉर्टेंट है। अब इनके डिफरेंट नाम, इनको क्या-क्या बोलते थे, सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो आपका ZAIN-UL-ABIDEEN है। अगर आपको, मैं इतना आपको एश्योर कर सकता हूँ, अगर आपको चार क्वेश्चन हिस्ट्री में से पूछे गए तो आपके चांसेस हैं कि अगर पूरी हिस्ट्री में से, जैसे History of J&K तो काफ़ी बड़ी है, उसमें से अगर चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो एक क्वेश्चन तो आपको पूछा ही जाएगा जो कि ZAIN-UL-ABIDEEN से होगा। इतना मैं आपको एश्योर कर सकता हूँ कि 25 टू 30% जो होगा वो आपका इसी में से पूछ लिया जाएगा। तो क्या इनका नाम था? शाही खान असली नाम, और इनको क्या बोलते थे? बदशाह या फिर बदशाह द ग्रेट भी बोलते थे इनको, और Akbar of Kashmir. Most important again, Akbar of Kashmir किसको बोलते थे? ZAIN-UL-ABIDEEN को। इनका एडमिनिस्ट्रेशन और जस्टिस जो था वो बड़ा स्ट्रॉन्ग था, किसी को भी नहीं छोड़ा जाता था, चाहे वो अपना ही क्यों ना हो, ठीक है। No one who committed a crime was spared. Important नहीं है लेकिन आपके नॉलेज के लिए अच्छा है कि इनका एडमिनिस्ट्रेशन थोड़ा काफ़ी अच्छा था। अब ये पॉइंट एक इंपॉर्टेंट है कि laws were engraved on copper plates and are placed at public places. आप शायद आप लोगों को, आप लोगों ने किसी ने देखा होगा या नहीं देखा होगा, लेकिन जब, अ, आजकल, आजकल क्या, जब भी मैं अपने गांव जाता हूं तो मैं अभी भी देखता हूं कुछ, अ, जो है प्लेट्स पे लिखा रहता है और वो टंगी रहती हैं किस पे, अ, पेड़ों पे, ठीक है। कुछ पुरानी, आप काफ़ी टाइम से हैं वो, लेकिन अभी भी ऐसी जगहों पे होता है, ऐसी अभी भी होता है ऐसे गांव में या कहीं पे, जो कि प्ले-, प्लेट्स पे क्या लगा लिखा रहता है कुछ चीज़ें, ठीक है, तो वो टंगी रहती है कहाँ पे, पेड़ पे। तो वैसे ही इनके टाइम पे क्या था, इन्होंने क्या किया, जो लॉ थे वो एनग्रेव करके लिख के उसको कहाँ, कॉपर प्लेट पे और पब्लिक प्लेसेस पे लगा दिया था ताकि सब देख सकें। उसके बाद अब आप देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी हमारी, Rajatarangini थी, जो कि किसने लिखी थी, कल्हाना ने। अब आ जाता है द्वितीय Rajatarangini, ठीक है। द्वितीय Rajatarangini किसने लिखी थी, जोना राजा में, जो कि आपको कन्फ्यूजन होती है, मैं देखता हूँ काफ़ी बार, अ, Facebook पे कि, अ, लोगों को कन्फ्यूजन है जिस चीज़ में, तो मैं आपको नोट करता रहता हूँ, मैं देखता रहता हूँ आप लोगों को किस चीज़ में कन्फ्यूजन हो रही है, तो वो पार्ट मैं आपका वीडियोज़ में क्लियर कर देता हूँ पूरा।
तो जोना राजा जो थे उन्होंने लिखी थी ये द्वितीय Rajatarangini, और वो किसके टाइम पे लिखी थी? ZAIN-UL-ABIDEEN के टाइम पे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हमारा श्रीवरा पंडित, ठीक है। श्रीवरा पंडित जो कि थे डिसिपल ऑफ ZAIN-UL-ABIDEEN, उन्होंने लिखी थी तृतीय Rajatarangini. अगेन तृतीय मतलब तीसरी, ठीक है, द्वितीय मतलब दूसरी, तृतीय मतलब तीसरी। तो तीसरी Rajatarangini पूछा जाए कि किसने लिखी थी तृतीय Rajatarangini, अगर ऐसे पूछा जाए तो किसने लिखी थी? वो श्रीवरा पंडित ने लिखी थी। दूसरी लिखी थी जोना राजा ने। अब नेक्स्ट आ जाता है important, he opened a royal kitchen for Hindus, ठीक है। ZAIN-UL-ABIDEEN ने रॉयल किचन ओपन की हिंदू पिलग्रिम्स के लिए, कहाँ पे? रैनावारी में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है अगेन, जिसको क्या बोलते हैं? जोगी लंकर या फिर जोगी लंगर बोलते हैं। लंगर होता है मतलब जहाँ पे बड़े सारे लोग एक साथ आके फ्री ऑफ कॉस्ट खाना खा सकते हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये लो, ये मैं जो आपको बता रहा हूँ ZAIN-UL-ABIDEEN के, किसी ने इतने पॉइंट आपको मेंशन नहीं किए होंगे, आप किसी की भी वीडियो देख लेना, कहीं पे भी इतना आपको मेंशन नहीं होगा, तो आप लोग ध्यान से देखना, मोस्ट चांसेस हैं आपके कि इसी में से आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। नेक्स्ट है, he allowed complete freedom of worship and allowed reconversion of Hindus who were forcefully converted to Islam. अब इन्होंने क्या किया, कंप्लीट फ्रीडम, फ्रीडम दी वर्शिप करने की, और जो कि हिंदूज जो थे वो अगर फोर्सफुली कन्वर्ट हुए थे इस्लाम में या किए गए थे इस्लाम में, तो उनको रिकन्वर्जन उनकी एलो, एलो कर दी उन्होंने कि दोबारा से वो हिंदू में कन्वर्ट हो सकते हैं। अब सुल्तान जो थे, Sultan was a great builder. कौन सुल्तान? सुल्तान ZAIN-UL-ABIDEEN, ठीक है। He was a great builder, he founded a new city called Navshadar या फिर नौशादरी या फिर नौशहरा, ठीक है। ये मैंने जानबूझ के नहीं लिखा है क्योंकि आप लोगों को सबको पता होता है, नौशहरा तो सबको पता होता है, लेकिन jkssb है उस पर हम लोग ट्रस्ट नहीं कर सकते, उस पर विश्वास नहीं कर सकते, वो किसी भी तरह आपको कंफ्यूज करेगी, ठीक है। तो हमको क्या ये भी याद रखना है कि उनको क्या बोलते थे, और नवशदर भी बोलते थे और नौशादरी भी बोलते थे, ठीक है। नव नो शहर या नौ शहरा किसने फाउंड किया था? ZAIN-UL-ABIDEEN ने। He also founded Zainpur, Zain Zainakata और जैनागिर, नॉट दैट इंपॉर्टेंट, सिर्फ आप लोग अब जैन से आपको पता चल रहा है कि जैन जैन लगा हुआ है तो ZAIN-UL-ABIDEEN। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि he also built the first ever wooden bridge in Srinagar known as Zaina Kadal, ठीक है। अब एक आपका और है पॉइंट, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा अभी, लेकिन पहला, सबसे पहला वुडन ब्रिज अगर किसने बनाया था, वो किसने बनाया था? वो बनाया था ZAIN-UL-ABIDEEN ने, जिसका क्या नाम था? जैना कदल। कदल होता है ब्रिज, कश्मीरी में बोलते हैं कदल को ब्रिज, तो जैना कदल मतलब उन्होंने बनवाया था फर्स्ट एवर वुडन ब्रिज, तो याद रखना। Again he invited craftsman from Central Asia to train the locals. अब ये, ये इन्होंने क्या किया था, सेंट्रल एशिया थे आ, मतलब क्राफ्टमैन बुलाए थे ताकि लोकल्स जो हैं वो ट्रेन हो सकें और यहाँ पे भी है काफ़ी सारी चीज़ें आ सकें, सीख सकें लोग locals. He introduce the art of making pashmina shawls. आप पूछेंगे अगर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगेन कि किसने इंट्रोड्यूस किया था art of making pashmina shawls, तो किसने किया था? ZAIN-UL-ABIDEEN ने। अब पश्मीना शॉल है तो इसके लिए इंपॉर्टेंट दो तीन पॉइंट और इंपॉर्टेंट है, ये आपको हिस्ट्री में तो नहीं पूछे जा सकते लेकिन आपको कहीं भी ये पूछे जा सकते हैं एग्जैक्ट jkssb एग्जाम्स में कि पश्मीना शॉल जो है वो किस गोट से ऑब्टेन होते हैं। ठीक है, हो सकता है आपको फ्लोरा एंड फना पार्ट में ही ये चीज़ पूछ ली जाए कि पश्मीना शॉल जो है या पश्मीना जो है वो कहाँ से ऑब्टेन होता है, किससे ऑब्टेन होता है, उसको बोलते हैं कश्मीर गोट ही हम लोग बोलते हैं। अगर उसका साइंटिफिक नाम देखा जाए तो उसको बोलते हैं कैप्रा हिरेकस। ठीक है, पूछ सकते हैं आपको, हो सकता है फ्लोरा एंड फना में पूछ ले पूछ लें कि साइंटिफिक नाम क्या था जिससे गोट का जिससे पश्मीना ऑब्टेन होता है, या फिर पश्मीना को क्या बोलते हैं, पश्मीना को सॉफ्ट गोल्ड भी बोलते हैं या फिर किंग ऑफ फाइबर्स भी बोलते हैं। तो एक एक पॉइंट आप देख रहे हो, एक एक पॉइंट जो है आपका बड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इस चीज़ को पढ़ना और हो सके तो अपने नोट्स ज़रूर बनाना, शॉर्ट नोट्स। मैं आपको एक वीडियो बताऊंगा, वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए, मैं बताऊंगा कि पूरी हिस्ट्री को आपको एक ही पेज पे कैसे ख़त्म करना है, एक ही पेज पे कैसे ख़त्म करना है, शॉर्ट नोट्स आपको कैसे बनाने हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप चाहते हो कि मैं वो चीज़ आपको बताऊं तो आप कमेंट करके बताना, तो मैं आपको वो चीज़ भी उस पर भी वीडियो लेके आऊँगा। Again he also introduced wooden architecture and wood carving in Kashmir. आप देखो पश्मीना शॉल उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था, तो आप लोग याद रखना पश्मीना को भी हमारा जीआई टैग मिला हुआ है J&K में, ठीक है। और रिसेंट किसको मिला था? रिसेंट सैफरन को मिला था, और wood carving, walnut wood carving को भी हमारा जीआई टैग मिला हुआ है। तो इस बार जीआई टैग में क्वेश्चन आना ज़रूर है, मैं आपको आज भी बोल रहा हूँ, तो आप लोग ध्यान से ये चीज़ पढ़ना। मैंने आपको कवर किया था पूरा हर एक वीडियो में, जैसे मैंने जो Gk with special reference to J&K है उसकी एटलीस्ट अगर मेरी कोई बीस वीडियोज़ हैं तो उसमें से मैंने सात आठ में तो मेंशन किया है कि कौन मतलब किसको जीआई टैग मिला है या जीआई टैग के रिलेटेड मैंने हर एक वीडियो में मेंशन आपका किया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है Zain Paraksha, the biography not autobiography, the biography of Sultan was written by Yuddha Bhatta. इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आप एक बार नज़र रख सकते हो, किसी ने भी मेंशन नहीं किया है, कहीं भी मेंशन नहीं किया होगा आपको, जिसने भी पढ़ाया होगा कि ZAIN-UL-ABIDEEN की बायोग्राफी जो थी वो किसने लिखी थी, वो लिखी थी युद्ध भट्टा ने। Again important, he also built an artificial island in Wular Lake on होगा नोन एज जैना लंक और जैन जैने लंक, ठीक है। वुडन उन्होंने आर्टिफिशियल आइलैंड एक कंस्ट्रक्ट करवाया था कहाँ पे, वुलर लेक में, जिसको क्या बोलते हैं, जैना लंक या फिर जैने लंक बोलते हैं। इंपॉर्टेंट है अगेन।
अब अब देखो, अब जैसे हमने पिछली पिछली डायनेस्टीज पढ़ी तो लास्ट रूलर जो था उनको जो मारता था उसी के नाम से डायनेस्टी जो है वो स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ भी क्या था, last ruler of Shahmir dynasty कौन थे? हबीब शाह। ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। लास्ट पहले कौन से थे? शाहमीर थे, ठीक है। लास्ट कौन से थे? हबीब शाह थे। और उनको किसने मारा? उन्हीं के मिलिट्री कमांडर ने, जो कि कौन थे? गाजी चक। और नेक्स्ट स्टार्ट हो गया हमारा चक रूल, यहाँ से स्टार्ट हो गया। अब ZAIN-UL-ABIDEEN जो है बड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से आपको मेंशन कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है एक बार मैं आपको बता देता हूँ फिर से। पहले तो इनका नाम अकबर ऑफ कश्मीर किसको बोलते थे? ZAIN-UL-ABIDEEN को, ठीक है। जोना राजा जिन्होंने क्या लिखी थी? द्वितीय Rajatarangini किसके टाइम पे? ZAIN-UL-ABIDEEN के टाइम पे। श्रीवरा पंडिता उन्होंने लिखी थी तृतीय Rajatarangini, तृतीय सॉरी तृतीय Rajatarangini किसके टाइम पे? ZAIN-UL-ABIDEEN के टाइम पे। इन्होंने क्या किया था? रॉयल किचन ओपन किया था रैनावारी में हिंदू पिलग्रिम्स के लिए। सुल्तान ग्रेट बिल्डर भी थे जिन्होंने नौशहरा बनाया था, सिटी न्यू सिटी बनाई थी, किस कौन सी? नौशहरा, जिसको नवशदर भी बोलते थे और नौशादरी भी बोलते थे। अगेन उन्होंने जैना कदल जो फर्स्ट एवर वुडन ब्रिज था वो भी कंस्ट्रक्ट करवाया था, जैना कदल, ठीक है। पश्मीना शॉल किसने इंट्रोड्यूस करवाया था? Art of making pashmina shawl, again ZAIN-UL-ABIDEEN ने। कहाँ से ऑब्टेन होता है वो? कैप्रा, कैप्रा हिरेकस से ऑब्टेन होता है। पश्मीना को बोलते हैं सॉफ्ट गोल्ड, अगेन इसको बोलते हैं किंग ऑफ फाइबर्स, ठीक है। जैन परीक्षा जो था ऑटोबायोग्राफी थी इनकी, किसने लिखी थी? युद्ध भट्ट ने, ठीक है। इन्होंने आर्टिफिशियल एक आइलैंड भी कंस्ट्रक्ट करवाया था, बिल्ड किया था, कहाँ पे? वुलर लेक में, जिसको क्या बोलते हैं? जैना लेक और जैन लेक। इसके लास्ट रूलर कौन थे? हबीब शाह, जिनको जिनको मारा था इनके मिलिट्री कमांडर ने गाजी चक से। और नेक्स्ट हमारा स्टार्ट हो जाता है अगेन चक रूल। तो नेक्स्ट आता है हमारा चक रूल या चक डायनेस्टी 1561 से 1587 एटी। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है डेट्स आपको अब ये याद रखना, डेट्स आपको नहीं पूछी जाती हैं एग्जाम्स में, क्योंकि डेट्स में हर एक जगह पे अलग ही डेट आपको मेंशन होती है, तो मोस्ट चांसेस होते हैं कि वो आपको ना ना पूछे जाएं। जो कि इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, जैसे ZAIN-UL-ABIDEEN का पीरियड हो गया कि जब मुगल रूल कब स्टार्ट हो गया हुआ था, या फिर मुस्लिम रूल कब स्टार्ट हुआ था, या फिर आपको मॉडर्न हिस्ट्री की जो है वो डेट्स पूछे जाते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा कन्फर्म्ड होती हैं थोड़ी सी, ठीक है। तो ये आपको डेट इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। सीधा हम देखेंगे गाजी चक, गाजी चक जो थे इसके फाउंडर थे, ठीक है। इन्होंने हराया था किसको? अभी आपने देखा पीछे हमने क्या पढ़ा कि हबीब शाह जो थे मिलिट्री कमांडर थे, उन्होंने उन हबीब शाह के मिलिट्री कमांडर थे गाजी चक, उन्होंने हराया हबीब शाह को, तो आ, हमारा आ गया Chak dynasty. Chak rulers prevented the attempts of Mughal rulers like Babur and Humayun to annex Kashmir. Chak rulers ने क्या किया था? प्रिवेंट किए थे अटेम्प्ट्स। मुगल रूलर्स जो थे वो लगातार अटेम्प्ट कर रहे थे, लाइक बाबर एंड हुमायूं थे लगातार अटेम्प्ट कर रहे थे कश्मीर को एनेक्स करने की, कश्मीर को अपने हाथ में लेने की, लेकिन इन्होंने चक रूलर्स ने जो था वो उनको प्रिवेंट किया था, उनके अटेम्प्ट जो थे उनको प्रिवेंट किया था।
इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर कौन है? इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर है यूसुफ शाह चक। अब इंपॉर्टेंट क्यों है सर ये? ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इनकी वजह से इंपॉर्टेंट है। He was married to Habba Khatoon, ये इनकी वजह से ये इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। अब हब्बा खातून को कौन नहीं जानता? Habba Khatoon was sorry Habba Khatoon was known as Nightingale of Kashmir. Most important question है आपका, नाइट एंगल ऑफ कश्मीर बोलते हैं हब्बा खातून को, और नाइट एंगल ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं? सरोजनी नायडू जी को। हब्बा खातून है नाइट एंगल ऑफ कश्मीर, या फिर उनको बोलते हैं जून, या फिर जेड ओ एन भी कहीं कहीं मेंशन होता है जून, जिनका मतलब है जिसका जिसको बोलते हैं मून, ठीक है। तो इन्हीं की वजह से जो है यूसुफ शाह चक जो है वो फेमस है, फेमस सॉरी बोल रहा हूँ मैं, इंपॉर्टेंट रूलर बन जाता है इस डायनेस्टी का। अगेन है, आगे है, he changed Gulmarg and Sonamarg into holiday resorts. पूछ सकते हैं कि किसने चेंज किया था गुलमर्ग और सोनामर्ग को हॉलीडे रिजॉर्ट में, तो किसने किया था? यूसुफ शाह चक ने, ठीक है। He he was brought to Delhi for talks with Akbar but but imprisoned by him in Bihar where he died. Important नहीं है लेकिन आपको पता होना चाहिए, आपके नॉलेज के लिए अच्छा है, इनकेस कभी पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए कि वो बात करने के लिए, टॉक के लिए अकबर के साथ दिल्ली लाए गए, लेकिन अकबर ने क्या किया, उन्होंने उनके साथ धोखा किया, उनको इम्प्रिजन कर दिया गया और वो वहीं पे बिहार में जो है उनकी मृत्यु हो गई। After his death his son Yaqub Shah Chak became the ruler of Kashmir. उनके सन के बाद, उनके मृत्यु के बाद, यूसुफ शाह चक के बाद याकूब शाह चक जो थे वो बने कश्मीर के रूलर। नेक्स्ट है, he was defeated by the Mughal army under Qasim Shah at Haripura. अब उनको डिफीट कर दिया गया, मुगल आर्मी ने डिफीट किया उनको कहाँ पे? हरिपोरा में, और किसके अंडर किया? कासिम शाह के अंडर किया, जो कि आगे जाके अब डिफीट किसने किया? मुगल आर्मी में, मतलब अब किसका रूल आ गया? अब मुगल रूल आएगा। अब किसके अंडर डिफीट हुए? कासिम शाह के अंडर डिफीट हुए, मतलब कासिम शाह जो हैं वो मे उनको फर्स्ट गवर्नर बनाया गया मुगल रूल का। जब मैं मुगल रूल पढ़ूंगा, आज तो हम इतना ही रखेंगे, जब मैं मुगल रूल पढ़ाऊंगा आपको तो आपको ये इस चीज़ में भी बड़ी कन्फ्यूजन होती है। मैं देख, देखता हूँ एफ पे आप लोग पूछ रहे होते हो कि फर्स्ट गवर्नर कौन है मुगल रूल का, तो वो कौन है? कासिम शाह है। जब हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोग एक एक चीज़ देखेंगे कि अकबर ने क्या बनाया, जो हरी पर्वत था वो किसने कंस्ट्रक्ट करवाया, उसके अंदर वॉल जो थी वो किसने कंस्ट्रक्ट करवाया, अकबर की कितनी विजिट हुई थी, किस विजिट में उसने क्या किया था, तो हम लोग सारी चीज़ें एक एक पॉइंट जो है वो आपका कवर करेंगे। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। Thank you.